हेलो बेटा जी, my name is Manoj Rana, welcome to EL Academy. हम कर रहे हैं class 10 theorem series और चैप्टर जो है वो है हमारा triangles. इसमें हम आ गए हैं बेटा जी सेकंड theorem पे, जो है हमारी converse of basic proportionality theorem, जिसकी जो स्टेटमेंट है वो आपके सामने है। If a line divides any two sides of a triangle in the same ratio then the line is parallel to the third side. हम जैसा कि इस चैनल पे हर एक वीडियो में ही करते हैं, सिर्फ बेटा जी एक्सप्लेन नहीं करेंगे बल्कि पूरा का पूरा मैं तुम्हारे को एक सॉल्यूशन दूंगा जो तुम्हारी एग्जाम शीट में तुम्हारी हेल्प करेगा बेटा। अब यहाँ पर है क्या, सबसे पहले स्टेटमेंट क्या कहती है? स्टेटमेंट कहती है बेटा कि अगर दो पॉइंट हमारे पास दो साइड के ऊपर, जैसे कि हमारी ए बी और ए सी दो साइड हैं, इस पे दो पॉइंट डी और ई मान लो हमने ले लिए, और वो इस तरह से हैं कि AD upon BD is equal to AE upon CE हो, तो हमारी ये जो लाइन सेगमेंट DE है ये BC के पैरेलल होगी, क्योंकि ये यही चीज़ जो है यहाँ पर एक्सप्लेन कर रही है कि दो साइड जो हैं वो सेम रेशो में अगर मान लो डिवाइड हो रही हैं तो लाइन जो पैरेलल होगी वो थर्ड साइड की होगी। तो हमने ए बी और ए सी तो पहले ही ले लिए थे, तो थर्ड साइड BC हो गई बेटा। स्टेप बाय स्टेप कैसे करेंगे उसकी बात। सबसे पहले गिवन डेटा। गिवन में हमारे पास यहाँ पर क्या है, हमारे पास एक triangle है ABC, तो हमारे पास गिवन में है triangle ABC in which D is a point on AB and E on AC such that AD upon BD equals AE upon CE। ठीक है जी, प्रूव क्या करना है हमने यहाँ पर, हमें यहाँ पर जो प्रूव करना है वो है कि ये जो हमारे पास लाइन सेगमेंट है यानी DE, ये पैरेलल है थर्ड साइड के यानी BC के। कंस्ट्रक्शन चाहिए होगी? हाँ बिल्कुल चाहिए होगी। तो यहाँ पर हम कंस्ट्रक्शन जो चाहिए होगी वो लिख भी लेते हैं और कंस्ट्रक्शन कर भी देते हैं, और बहुत ही सिंपल कंस्ट्रक्शन है। वहाँ पर कंस्ट्रक्शन क्या है, यहाँ पर हम इसे प्रूव करते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी मेथड से। अब अगर हमने DE BC के पैरेलल प्रूव करना है तो हम ये मान लेते हैं कि DE BC के पैरेलल नहीं है। अगर DE BC के पैरेलल नहीं है तो D से जाने वाला कोई ना कोई लाइन सेगमेंट तो होगा। तो यहाँ पर जो है वो हम कह देते हैं कि हमारे पास एक लाइन सेगमेंट है जो विजुअली तो नहीं, लेकिन हाँ हम जो अज्यूम करेंगे उसके हिसाब से यहाँ पर पैरेलल होगा। तो हम यहाँ पर एक इस तरह से E dash ये पैरेलल ले लेते हैं, तो DE dash हमारा BC के पैरेलल है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे we draw DE dash parallel to BC intersecting AC at E dash, यानी ये E dash जो पॉइंट है ये हमारा AC के ऊपर ही लेना है हमने, कहीं इधर उधर नहीं है, ये AC के ऊपर है और ऐसा है कि वो BC के पैरेलल आ जाए DE dash. ठीक है जी, ये भी हो गया। अब चलते हैं हमारे मेन पार्ट यानी प्रूफ की तरफ। अब प्रूफ पार्ट में हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले जो है वो हमारे को गिवन डेटा की अगर हम बात करें तो गिवन क्या है, given that AD upon BD is equal to AE upon CE, ये तो हमारे को दिया हुआ है। और दूसरा जो है वो हम यहाँ पर देखते हैं basic proportionality theorem के हिसाब से, तो using basic proportionality theorem, basic proportionality theorem in triangle ABC। अब ये जो ABC है इसमें अगर हम basic proportionality theorem की बात करते हैं तो basic proportionality theorem हमें क्या दे रही है, वो कहती है कि अगर कभी भी कोई एक लाइन पैरेलल होगी, जैसा कि हमने DE dash जो है वो पैरेलल ली है, तो वो जो दो साइड वहाँ पर इंटरसेक्ट करेंगी उन्हें वहाँ पर इक्वल रेशो में डिवाइड करेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि AD upon BD अगर हम करेंगे तो वो हमारे को इक्वल देगा किसके, वो देगा AE dash upon CE dash के। ठीक है, यहाँ पर इसे जो है वो इक्वेशन नंबर 1 ले लेते हैं और इसे ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 2। अब हमें यहाँ पर गिवन डेटा वगैरह से कोई मतलब नहीं है, जस्ट हमने ये जो दो इक्वेशंस हैं इन पे ध्यान देना है। तो स्पेस ले लेते हैं थोड़ा सा। अब यहाँ पर सिर्फ ये जो दो इक्वेशंस हैं अगर हम इनकी बात करें तो इनकी लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है, तो हमारे पास जो है वो हम लिख देते हैं फ्रॉम 1 एंड 2, और यहाँ पर ध्यान रखते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड हमारी इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी इक्वल होंगी। तो यानी AE upon CE जो है वो इक्वल होगा AE dash upon CE dash के। वैसे तो इतना ही रिजल्ट हमारे लिए काफ़ी है जो मेन कंक्लूजन है वहाँ तक पहुँचने के लिए, लेकिन ncert के हिसाब से यहाँ पर भी एक स्टेप हम और ले लेते हैं। तो अब जो है वो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, दोनों साइड में 1 जो है वो ऐड कर लेते हैं। तो adding 1 to both the sides. अब इसमें हमारे पास क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा यहाँ पर AE upon CE plus 1 equals AE dash upon CE dash plus 1 के इक्वल। अगर हम इसी इक्वेशन को सॉल्व करें तो हमें क्या मिलता है, इस इक्वेशन को सॉल्व करके हमें यहाँ पर मिल जाएगा AE plus CE, LCM अगर हम लेते हैं जैसे, तो ये हमारे पास अपॉन CE यहाँ पर अगर हम LCM लेते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है AE dash plus CE dash upon CE dash. AE plus CE, AE CE, ये AC के दो पार्ट हैं, तो आपस में अगर ये ऐड होंगे तो हमें क्या देंगे, ये पूरा का पूरा हमारे को AC दे देंगे। अगर मान लो हम यहाँ पर देखें कि हमारे पास AE dash और CE dash हैं, ये अगर देखते हैं हम तो ये AE dash और CE dash ये भी दो सेगमेंट हैं, इनको भी अगर हम ऐड करें तो हमारे पास पूरी यहाँ पर लाइन AC आ जाती है। अब ये जो हमारे पास दोनों साइड्स AC जो हैं यहाँ पर लिख लेते हैं पहले तो, फिर उसके बाद डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो है वो क्या आ गया, हमारे पास आ गया AC upon CE, यहाँ पर आ गया हमारे पास AC upon CE dash. इससे हमें क्या मिल गया, इससे हमें मिल गया कि जो CE है वो हमारा CE dash के इक्वल है। लेकिन अगर हम E और E dash की बात करें तो ये तो दोनों के दोनों पॉइंट जो हैं AC के ऊपर ही हैं। AC के ऊपर दो पॉइंट ऐसे जो C से इक्वल डिस्टेंस पे हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ऐसा तो सिर्फ तभी हो सकता है जब ये दोनों के दोनों आपस में कोइंसाइड करें। तो यही चीज हमने यहाँ पर लिख देनी है, but E and E dash both are on AC, which is only possible when, यहाँ पर मैं स्पेस ले लेता हूँ, इतना स्पेस मेरे लिए काफी होगा, when E and E dash coincide। तो ऐसा तो सिर्फ तभी हो सकता है। और E dash जो है वो तो बाई कंस्ट्रक्शन हमने ऐसा लिया था कि वहां पर DE dash जो है वो हमारा पैरेलल आ रहा था BC के, तो अगर DE dash parallel आ रहा था और हमारे पास E dash और E जो है वो कोइंसाइड कर रहे हैं, तो सीधी सी बात है DE भी पैरेलल आएगा। तो हम यहाँ पर लिख देंगे hence DE is parallel to BC। जो हमने यहाँ पर प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर दिया। तो इसी के साथ ये theorem खत्म होती है बेटा जी, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।